मंदसौर नई आबादी पुलिस ने सीतामऊ फाटक से विनोद को फर्जी दस्तावेज से फाइनेंस कराकर गाड़ी बेची। एक गिरफ्तार, चार टू व्हीलर वाहन जब्त। मंदसौर नई आबादी पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर एक बड़ी कार्रवाई की, जिसमें नई आबादी थाना प्रभारी जितेंद्र सिंह सिसोदिया को सूचना मिली थी कि फर्जी दस्तावेज से फाइनेंस कराकर टू व्हीलर गाड़ियों को खरीदा जाता है। इसके बाद उसे बेच दिया जाता है, जिसकी शिकायत नई आबादी थाना प्रभारी को मिली, जिसके बाद पुलिस जवान अधिकारियों ने एक टीम का गठन किया और बाद में सीतामऊ फाटक पर विनोद पिता शंभुलाल खारोल, निवासी खारोल मोहल्ला, थाना नाहरगढ़ को गिरफ्तार किया और पूछताछ में पता लगा कि फाइनेंस करवाकर फाइनेंस की हुई बाइक को कम दामों पर अन्य लोगों को बेचकर धोखाधड़ी करना व अवैध लाभ अर्जित करना, इस तरह का धंधा कई दिनों से बना रखा था, जिस पर पुलिस ने चार टू व्हीलर गाड़ी जब्त की। आरोपी से पूछताछ की जा रही है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया और भी टू व्हीलर वाहन जिसको बेचे हैं उस मामले को लेकर भी जांच की जा रही है। कुछ समय पहले इस तरह का गिरोह वाईडी नगर थाने ने भी खुलासा किया था और नयाबादी पुलिस ने इस तरह के गिरोह को पकड़ा है। गिरोह का एक सदस्य भी पुलिस की गिरफ्त में आया है। आगे की पूछताछ की जा रही है। कौन व्यक्ति है इसके साथ में सम्मिलित और किस तरह लोगों को अपने चंगुल में वाहन बेचने के लिए फंसाया जाता था, उस मामले को लेकर भी पूछताछ की जा रही है, जिसमें चार टू व्हीलर गाड़ी बिना नंबर की पुलिस को मिली, जो कि पुलिस ने जब्त की। नयाबादी थाने में पदस्थ एसआई सुभाष सिंह यादव द्वारा बुधवार को मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि फर्जी दस्तावेज के आधार पर गाड़ी फाइनेंस कराता था विनोद और लोगों को कम दाम में बेच देता था। इस तरह की धोखाधड़ी लोगों के साथ करता था, जिसको पुलिस टीम ने पकड़ा है। आगे की पूछताछ की जा रही है एवं एक टू व्हीलर गाड़ी सीतामऊ फाटक से रंगे हाथ पकड़ी थी एवं तीन टू व्हीलर गाड़ी घर से बरामद हुई है। कुल चार गाड़ी टू व्हीलर बरामद की गई है, जो कि पुलिस ने जब्त की।
ये थाने पर सूचना मिली थी तो थाना प्रभारी महोदय के द्वारा एएसआई फिरोज कुरैशी, आरक्षक कन्हैयालाल और आरक्षक रमीज प्रधान आरक्षक रमीज राजा, प्रधान आरक्षक गगन राठौर को सूचना की तस्दीक हेतु रवाना किया गया था। तो यहाँ सीतामऊ फाटक पे एक आदमी मोटरसाइकिलें फर्जी दस्तावेज लेकर विक्रय करने आना है। इस बात पर थाने का फोर्स गया था और इनके द्वारा पहले मोटरसाइकिल एक पकड़ी, फिर उसके घर से और तीन चार तीन मोटरसाइकिलें बरामद की। कुल चार मोटरसाइकिलें जो अपराध पंजीबद्ध किया जाकर विवेचना की जा रही।
क्या शुभ नाम है आपका?
Subhash Singh Yadav, sub inspector.
धन्यवाद।